चार बार बोनस शेयर का तोहफा महारत्न कंपनी ने एक लाख रुपए के बनाए तिहत्तर लाख रुपए छप्पर फाड़ रिटर्न देने में सरकारी कंपनियां पीछे नहीं रही हैं। बशर्ते आपने पैसा लगाने के बाद सब्र बनाए रखा हो। मल्टीबैगर रिटर्न देने वाली ऐसी ही एक सरकारी company Indian oil corporation IOC है। महारत्न कंपनी Indian Oil के शेयरों में कुछ साल पहले लगाए गए एक लाख रुपए अब बढ़कर तिहत्तर लाख रुपए से ज्यादा हो गए हैं। Indian Oil में इन्वेस्टर्स को यह ताबड़तोड़ रिटर्न बोनस शेयरों के चलते मिला है। सरकारी कंपनी ने पिछले 20 साल में चार बार बोनस शेयर दिए हैं। एक लाख रुपए के ऐसे बन गए तिहत्तर लाख से ज्यादा। महारत्न कंपनी Indian Oil corporation के शेयर 28 मार्च 2003 को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई में बारह दशमलव नौ नौ रुपए के स्तर पर थे। अगर किसी व्यक्ति ने उस समय कंपनी के शेयरों में एक लाख रुपए लगाए होते तो उसे कंपनी के सात हजार छह सौ अट्ठानवे शेयर मिलते। Indian Oil कॉरपोरेशन ने साल 2003 से लेकर 2022 तक चार बार बोनस शेयर दिए हैं। ऐसे में चार बार के बोनस शेयर जोड़ने के बाद मौजूदा समय में कुल शेयरों की संख्या बानवे हजार तीन सौ छिहत्तर होती। Indian Oil के शेयर मंगलवार 6 मार्च 2023 को बीएसई में उनासी दशमलव दो छह रुपये पर बंद हुए हैं। इस हिसाब से Indian Oil के शेयरों में लगाए गए एक लाख रुपए की वैल्यू मौजूदा समय में तिहत्तर दशमलव दो एक लाख रुपए होती। आईओसी ने अब तक चार बार दिए हैं bonus share. Indian oil corporation IOC ने अब तक चार बार बोनस शेयर दिए हैं। महारत्न कंपनी ने अक्टूबर 2009 में एक बजकर एक मिनट के रेशियो में बोनस शेयर दिया, यानी कंपनी ने हर एक शेयर पर एक बोनस शेयर दिया। सरकारी कंपनी ने अक्टूबर 2016 को एक बजकर एक मिनट के रेशियो में बोनस शेयर दिया। इसके बाद Indian Oil ने मार्च 2018 को एक बजकर एक मिनट के रेशियो में बोनस शेयर दिए। कंपनी ने जून 2022 में एक बजकर दो मिनट के रेशियो में बोनस शेयर दिए। Indian Oil के शेयरों का बावन हफ्ते का हाई लेवल नब्बे दशमलव सात एक रुपये है। वहीं कंपनी के शेयरों का बावन हफ्ते का लो लेवल पैंसठ दशमलव दो शून्य रुपये है।